अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Welcome to our Hindi class. तो बच्चों, आज हम जो कविता पढ़ने वाले हैं, वो हमें यह सीख देती है कि हमें ज़िंदगी में, हमें जीवन में कभी भी हार नहीं माननी चाहिए, किसी से नहीं डरना चाहिए और हमेशा हमें आगे बढ़ना चाहिए। तो कविता का नाम है तूफ़ानों से क्या डरना, पेज नंबर तीस। नफ़रत करना नहीं किसी से, प्यार सभी से करना जी। तूफ़ान तो आते रहते हैं, इनसे भी क्या डरना जी। हिम्मत करने वालों को मिलती मदद सब लोगों की, सत्कर्मों की तूलिका से जीवन में रंग भरना जी। तो इस कविता की पंक्तियों में कवि हमें यह कहना चाहते हैं कि हमें कभी भी किसी से नफ़रत नहीं करनी चाहिए, हमेशा हमें सबके साथ प्यार से रहना चाहिए। और तूफ़ान तो तूफ़ान का मतलब यहाँ पर कवि कवि ने ये कहा है कि हमारी जीवन में हमें कभी खुशी आती है, कभी गम आते हैं, कभी अच्छे दिन आते हैं, कभी बुरे दिन आते हैं। जैसे कि अब यहाँ पर चल रहा है कि कोविड का, तो सब घर में बैठे हैं, तो ऐसी ज़िंदगी में कभी ना कभी कोई ना कोई कठिनाइयाँ आती रहती है, पर हमें इनसे नहीं डरना है, बल्कि हमें हिम्मत से इन सब का सामना करना है और अपनी ज़िंदगी में हमेशा हमें खुशहाल रहना है। हार जीत का खेल है जीवन, खेल समझकर खेलो, जो भी मिलता हाथ बढ़ाकर खुशी खुशी तुम ले लो। तो इस कविता की पंक्तियों में कवि ये कहना चाहता है कि ज़िंदगी हार जीत का ही खेल है। जैसे कि आप लोग कोई खेल खे, खेलते हो तो उसमें कोई एक ही जीतता है, बाकी सब तो हार ही जाते हैं। तो ज़िंदगी को भी हमें उसी तरीके से देखना चाहिए। ज़िंदगी में कभी खुशी कभी गम आते रहते, तो हमें उसको एक्सेप्ट करके आगे बढ़ना है। जब तक जियो हंसकर जियो, एक दिन सबको जाना जी, तूफ़ान तो आते रहते हैं, इनसे कभी क्या डरना जी। तो इन पक, इन पंक्तियों में कवि ये कहना चाहता है कि ज़िंदगी में हमें, हम दुनिया में हमेशा के लिए रहने नहीं आए हैं, कभी ना कभी हमें एक दिन जाना ही है, तो हमें हमेशा अपनी ज़िंदगी में हंस खेल कर रहना है। धूप छाँव जीवन का हिस्सा, कभी उजाला कभी अंधेरा, रात हो चाहे जित, जितनी लंबी, उसका भी है अंत सवेरा।
तो इन पंक्तियों में कवि ये कहना चाहता है कि कभी भी देखिए, अब यहाँ पर आपकी ज़िंदगी में कोई भी कठिनाई आ जाए तो वो कठिनाई हमेशा के लिए नहीं रहती है। कभी ना कभी उसका एक अंत होता ही है, उसका खात्मा होता ही है, वो कठिनाई कभी ना कभी ख़त्म होती ही है। जिस तरीके से अभी के अभी के दौर में आप लोग देख रहे हो, बीमारी से हर लोग, हर लोगों की किसी की नौकरी नहीं है, किसी को काम नहीं है, फिर भी लोग उस बीमार उससे लड़ने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि हार कर बैठ चुके हैं। इसका भी अंत ज़रूर होगा, ये भी बीमारी कभी ना कभी ख़त्म होगी। तो हमें क्या करना है, इससे हिम्मत बढ़, हिम्मत करके इससे आगे बढ़ना है। ऐसा नहीं है कि नहीं अब रे अभी तो कुछ नहीं हो रहा है, हम क्या करेंगे, ऐसा करना है नहीं, बल्कि हमें ज़िंदगी में हर एक चीज़ को एक्सेप्ट करके आगे बढ़ना है, चाहे कितनी भी कठिनाई आ जाए, पर एक ना एक दिन उसका अंत ज़रूर होता है। समय एक सा कभी न रहता, थोड़ा धीरज धरना जी, तूफ़ान तो आते रहते हैं, इनसे भी क्या डरना जी। तो अपनी ज़िंदगी में कभी भी समय एक जैसा नहीं होता है, कभी अच्छे दिन आते हैं, कभी बुरे दिन आते हैं, तो हमें हमेशा सब्र के साथ धीरज से काम लेना है, उससे कभी भी हार नहीं मारनी माननी है, कभी डरना नहीं है। दह अभिमान के कारण देखो कितनी महामारी है, सबको सच्ची राह दिखाना अपनी जिम्मेदारी है। आत्मज्ञान के दीप जलाकर दूर अंधेरा करना जी, तूफान तो आते रहते हैं, इनसे भी क्या डरना जी। तो हमारी जिम्मेदारी क्या है कि लोगों को हम आगे की सच्ची बात बताएं, आगे की सही राह दिखाएं। ऐसा नहीं है कि हमें उन्हें उस अंधेरे में, उस डर में छोड़कर चले जाना है, बल्कि हमें उनका साथ देकर हमें अपनी जिम्मेदारी निभाना है। और कितना भी कोई भी कठिनाई आ जाए, कोई भी परेशानी आ जाए, पर उसका हमें हिम्मत से सामना करना है, धीरज से, हिम्मत से, ठीक है। तो हमारी ज़िंदगी में हमें कभी भी कोई भी कठिनाइयों से, कोई भी परेशानी से डरना नहीं है। तो बच्चों, आप लोगों को ये कविता पढ़नी है और अच्छे से याद करनी है। इसके बाद now open your workbook. आपकी वर्कबुक में आप लोगों को यहाँ पर उसी पर आधारित कुछ एक्टिविटीज़ दी गई है। जैसे कि यहाँ पर आप लोगों को उत्तर दिए गए हैं, आप लोगों को सही उत्तर चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। उसके बाद आप लोगों को प्रश्न उत्तर, आप लोगों को कविता अच्छे से पढ़नी है और समझकर इन प्रश्नों के उत्तर आप लोगों को ढूंढना है। उसके बाद कोष्टक में से उचित समानार्थी शब्द, यहाँ पर आप लोगों को उत्तर दिए गए हैं। आप लोगों को सही उत्तर चुनकर समानार्थी शब्द यहाँ पर लिखना है। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को विरुद्धार्थी शब्द यानी अपोजिट आप लोगों को कविता में से ही ढूंढना है और इसके विरुद्धार्थी शब्द आप लोगों को लिखना है। So student do your homework on time. इंशाल्लाह we will meet in the next class. अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।